हलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल माई हावी इस कार्डिंग में और आप तो कैसे हैं दोस्तो आई होप आप सब अच्छे होंगे और इतनी सारी जो देन हुई है बारिश का इंजॉई किया होगा प्लांट्स तो करी रहे हैं दोस्तो और कुछ प्ला कर्के बेल बटन भी दोस्तों मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए और नए हम तो सब्सक्राइब कर एंज जाहिए गां आई मैं क्या बनाने जा रही हूं कैसे बनाने जा रही हूं चलिए दोस्तों आप लोगों को हम दिखाते हैं और आप लोग के साथ हम उस बात को शेर कर चलते हैं, मिलते ही दोस्तों चलिए, यह देखिए दो, दोस्तों, यह मेरी पाईल की बोटल्स है और इसका मैं प्लांटर बनाने जा रही हूँ, जो फेस वाले प्लांटर होते हैं, क्योंकि यह बोटल्स मैंने इकटी कि इथी, इपी के लिए क्योंकि यह हलकी होती है लाइट इनकी प्लास्पिक होती है तो आराम से इसली कट भी हो जाती है कैची से भी तो इस तरह से देखिए मैंने नीचे यह पूरा सरकल दे दिया है और यह बीच में यह उपर के प्लांटा से नीचे से यह जॉइंट किया हुआ है यहां तक हमें इस तरह से कट करना फिर यह मैंने उपर सरकल किया और फिर यह मैंने इसके दो कान बना दिया क्यों जो भी फेस बनाना उसके हमें इयर्स भी हमें त्यार करने हैं इसलिए और यह देखिए यह मैंने कट कर दिया है जो तो ये नीचे जो मैंने सरकल किया ता उसको कट किया और उपर से जो जो इंट था उसको भी कटकर दिया अफर ये जो मैने एर्स में ने बनाई थे उन के सिस्टा के मैंने कर लिया इस तरह से तो यह हमारा प्लांटर बनके त्यार हो इस तरह है tienen शिलता हुआ ऐसी उपला armor ल के प्लांटर हमारा दे बंजाते हैं कैची से कट हो जाते हैं तो ये मैंने इकटी हो गई है तो से ऐपक बना के जो रैपर से अब 179Ge फिर इनको paint भी कर लूंगी यह देखिए दोस्कों मैंने सारे cut करके और इनको मैंने paint कर लिया यह हमारी 6 bottles इकटी हुई थी 6 मैंने काट ली है और इस तरह से भी paint कर लिया है से अब oil paint किया है यह हमने कि oil paint भूप में बारिश में कहीं भी रखो यह छोटता नहीं है फेड नहीं होता है इस वज़े से आयल प्रेंट किया है मैंने और ये हमारे पास है डिबे जो डिस्पोजल आते हैं जब हम बाहर से कोई खाना वगरा और जल करते हैं या फिर जाइफूर्ट भी होते हैं इसमें इनको भी हमने प्रेंट कर लिया है और ये ये इस तरह से और आसलिजोच पमें बाहर से नि हमने प्रेंट ऑब आता है और जल रोड़े के पीछें ये इमसील मैंने बाइब होता है डेंट जेए जना। के वहीं टीके रहे लुखजाएं ये देखी इमसीद मैंने पाइप होता है प्लास्टिक का ये ये वही पाइप है और इस तरह से ये तोहर मैने त्यार किया है और ये बोटल्स मैंने की ये अभी इनके फेस हमें बनाने हैं फेस चब बना लेंगे तब दोस्तों आप लोग के साथ फिर से मैं शेयर करूंगे और जब फेस बनाओंगी तो मैं आप लोग को दिखाऊंगी यह मैं पेंट कर रही थी तो पेंट में सेयर принT लग गया था थेली में दोस्तों कि दोस्तों मैंने मिट्टी मैं कीुटम करते हैं। का इस को यसको मैं है कर दोंगी फिर आप लोग के साथ में शेयर करूंगी और क्या करना है ऐसी twoi चोटी भी कट्ट देना है और आपके पास इससे भी छोटी क्या है काटिंग तो आप उसको भी आप लगा दीजिए तब भी वह ग्रो हो जाएगी इत्ती छोटी सी है कटिंग नीचे की लीज हटा के और फिर इसको ऐसे इसमें कर देना है बस ये देखें दोस्तों मैंने इनको इस तरह से हैं कर दिया है और ये अपना सिर हवा में हिला रही है और सभी में हमने ये पर्चलाका की छोटी-छोटी कटिंग लगा दी है ये कुछी दिनों में बरी-बरी हो जाएंगी और दूप निकल आई है धूप बहुत तेज से निकल आई है अभी इतना बारिश हो रही थी अभी धूप निकल आई है मौसम का कुछ पता नहीं है दूप निकलती एगदम से फिर से वाड़ल आ जाते हैं फिर से वारिश स्टार्ट हो जाति और आप बताइए आपको ये कैसे लग रहे है और ये देखें इधर ये मैंने टांग दिया है इस तरह से और इधर ये टांग दिया है और मैं सोचने हुँ जैसे इधर किया है वैसे यह जो बीच का हमारा स्पेस है इधर भी मैं इसी टाइप से यह बना के मैं टांग दूंगी तो पूरा सेट तयार हो जाएगा जैसे उधर है उधर और से बीच में तो यह मैंने किया है और दोस्तों देखी यह मैंने बिना पें जो है धग जाएंगे देखिए इस तरह से धक गई तो कुछ भी नहीं दिख रहा है तो पेंट करने की ज़रूरत नहीं अगर आपके पास इस तरह से इस तरह से ग्रीन बोटल है तो अब हैं ते अब बारिश में भी यह नहीं था अभी मैं इसको लेकर आई हूं यहां पर मैंने हैं किया अब यह बारिश में और भी अच्छे से यह ग्रो हो जाएंगी और देखिए दोस्तों इस तरह से लग रहा है और आप लोग बताईएगा आपको कैसा लग रहा है आप लोग को अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइश सब्सक्राइब जरू कीजिएगा में चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करके बेल बटन भी प्रेस कर लीजेगा दोस्तों मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए और इसी तरह से मैं और भी डियाइवाइज अपने बनाती रह नेस्ट वीडियो में निव टोपिक के साथ और इसके साथ आप लोग हमारे कैरिस गार्डन की फुलवारी भी देख लीजिए अब जब मैं च्छत पे आही गई हूँ तो आप लोग देख लीएजिए इस तरह से कि हमारा कैरिस गार्डन भी अच्छे से चल रहा है बरिया स सब ग्रोथ हो रही है खुब अच्छी फ्लावरिंग भी हो रही है कि मैं च्छत पे आती हूं तो मुझे देखे बहुत अच्छा फील होता है मैं और भी यह मॉस रोज और पॉल्चला का और यह बोगन विला की कटिंग लगाने की सोच रही हूं जिससे कि और भी अच्छे हमारे पास फूल हो जाएं यह मैंने टायर पर यह मैंने रखे हुए है और यह मैं सेट अभी मैं तयार कर रही हूं दोस्तों जब मैं सेट अप तयार कर लूंगी तो यह भी आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी और यह मैंने कैसे बनाया वेस्ट मटेरियल से टोटल वे से पता चल जाएंगी दो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ तब तक के लिए ओके फ्रेंट्स बाबाई